हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे NCERT class-8 maths का चैप्टर 15 introduction to graph. ये वाली वीडियो इस चैप्टर की इंट्रोडक्शन है। तो पहले तो समझेंगे कि graph क्या होता है। आपने कई बार कई न्यूज़पेपर या टेलीविजन वगैरह में या बुक्स वगैरह में graph देखे होंगे। तो graph क्या, क्या होता है कि अगर हमें कोई भी डाटा दिया हुआ है तो अगर हम उसको graph के जरिए रिप्रेजेंट करते हैं तो हमें इजीली समझ में आ जाता है। तो इसकी जो फर्स्ट टाइप है वो है हमारे पास बार graph. तो बार graph क्या होता है, इसमें हम अलग-अलग कैटेगरीज को कंपेयर करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये इन्होंने graph दिया हुआ है, ये जो ये वाली लाइन होती है इसको हम बोलते हैं एक्स एक्सिस या इसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन, और ये जो खड़ी वाली लाइन है इसको हम बोलते हैं वाई एक्सिस जो हम वर्टिकल लाइन। तो इसमें क्या दिया हुआ है, अनु के थ्री टर्म्स के मार्क्स दिए हुए हैं। ये फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड टर्म और ये थर्ड टर्म। ये वाले जो बॉक्सेस दिए हुए हैं इसको हम बोलते हैं बार्स। तो देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमारे पास होते हैं जीरो, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी। तो जीरो के बाद यहाँ पे टेन है, तो टू बॉक्सेस यहाँ पे दिए हुए हैं, यहाँ पे भी टू बॉक्सेस हैं, यहाँ पे भी टू बॉक्सेस हैं। मीन्स यहाँ पे जो एक बॉक्स है उसकी वैल्यू कितनी है, फाइव है। मीन्स एक बॉक्स को हम क्या कंसीडर करेंगे, फाइव यूनिट। तो फर्स्ट टर्म में उसके कितने मार्क्स हुए, यहाँ पे है इसकी लाइन। तो अगर हम इस तरफ देखेंगे तो ये ट्वेंटी और थर्टी के बीच में आ रहा है, तो मीन्स फर्स्ट टर्म में उसके मार्क्स कितने दिए हुए हैं, ट्वेंटी फाइव। तो जो सेकंड टर्म है उसमें उसके मार्क्स कितने हैं, थर्टी हैं, और जो थर्ड टर्म है उसमें उसके मार्क्स कितने हैं, फोर्टी फाइव है। तो हमें graph में देखकर ही पता लग रहा है कि किस टर्म में उसके मैक्सिमम मार्क्स आ रहे हैं और किस टर्म में मिनिमम मार्क्स आ रहे हैं। ये थी इसकी फर्स्ट टाइप। इसमें ये अगर टू टू का डिफरेंस है तो टू टू बॉक्सेस छोड़कर ये बार्स बनेंगे। अब नेक्स्ट है हमारे पास डबल बार graph. ये बार graph ही है लेकिन जो इसमें बार्स हैं वो डबल बने हुए हैं। तो इसमें क्या दिया हुआ है, जो हॉरिजॉन्टल में हमें दिया हुआ है फ्रूट्स दिया हुआ है, mango, apple, orange, papaya, banana. और जो वर्टिकल लाइन है उसमें क्या दिया हुआ है, sales in KG, means days wise fruit की कितनी सेल हुई है वो हमें दिया हुआ है। तो यहाँ पे जो डार्क बॉक्स है उसको क्या कंसीडर किया हुआ है, मंडे, और जो लाइट है उसको क्या किया हुआ है, ट्यूसडे। मीन्स अगर हम देखें मैंगो, मैंगो की सेल मंडे को कितनी हुई है और ट्यूसडे को कितनी हुई है, इसके बीच में कंपैरिजन पता लग रहा है हमें। तो मंडे को जो किसकी है, मैंगो की जो सेल है वो कम हुई है और ट्यूसडे को क्या हुई है, ज्यादा हुई है। तो इसमें जो बार्स हैं वो साथ साथ में जोड़कर बनते हैं और इसको हम बोलते हैं डबल graph, जब दो चीजों का कंपैरिजन किया हुआ हो। नेक्स्ट टाइप है इसकी पाई graph, जहां हम इसको सर्कल graph भी बोलते हैं। जो सर्कल है वो पूरी वैल्यू को शो करता है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दी हुई है, ये जो graph दिया हुआ है ये दिया हुआ है percentage of viewers of watching different type of TV channels. Mean जो टीवी चैनल्स हैं उसको जो देखने वाले लोग हैं उसकी परसेंटेज दी हुई है चैनल्स को देखने। जैसे एंटरटेनमेंट चैनल है वो कितने परसेंट लोग देख रहे हैं, फिफ्टी परसेंट। वैसे ही स्पोर्ट्स है ट्वेंटी फाइव परसेंट देख रहे हैं, न्यूज चैनल है जो फिफ्टीन परसेंट, और इंफॉर्मेटिव चैनल्स हैं वो कितने लोग देख रहे हैं, टेन परसेंट। ये जो पाई चार्ट है वो किसकी हेल्प से बनता है, डी की हेल्प से बनता है। हमें यहाँ पे सेंट्रल एंगल दिए होते हैं तो हम उसकी हेल्प से पाई चार्ट बनाते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास हिस्टोग्राम। हिस्टोग्राम भी एक तरह का बार graph ही होता है, लेकिन इसमें जो हमें डाटा दिया होता है वो क्या दिया होता है, इंटरवल्स में दिया होता है। जैसे ये एग्जांपल दी हुई है, पहले वेट दिया हुआ है केजी में और यहाँ पे नंबर ऑफ पर्सन्स दिए हुए हैं। मीन्स जो फोर्टी से फोर्टी फाइव तक जिनका वेट है वो कितने पर्सन्स हैं, फोर पर्सन्स हैं। यहाँ फोर्टी फाइव पे एंड हुआ था तो यहाँ पे फोर्टी फाइव से स्टार्ट करेंगे। फोर्टी फाइव टू फिफ्टी जिनका वेट है वो कितने नंबर ऑफ पर्सन्स है, ट्वेल्व। तो जैसे बार graph था उसमें इंडिविजुअल दिया होता था, लेकिन इसमें क्या दिया हुआ है, एक तरह का ग्रुप में दिया हुआ है। तो इसमें जो बार हैं वो क्या होते हैं, साथ साथ में जोड़कर बनते हैं। उसमें अलग अलग बनते थे और इसमें क्या है, जोड़कर बनते हैं। जैसे नीचे हम हॉरिजॉन्टल में एक्स एक्सिस में लेंगे वेट और यहाँ पे वर्टिकल लाइन पे ले लेंगे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे फोर्टी से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, ओरिजिन। तो उसके बाद हमने डिफरेंस क्या लिया, जैसे फोर्टी, फोर्टी फाइव, फिफ्टी, तो फाइव फाइव का डिफरेंस ले रहे हैं। लेकिन यहाँ पे हमने क्या किया, जीरो से सीधा जंप कर दिया फोर्टी पे। जो बाकी बीच वाले नंबर थे एक तरह बीच में क्या कर दिए, फोल्ड कर दिए। तो यहाँ पे ऐसे जिगजैग बनाते हैं, इसको हम बोलते हैं किंक। तो वर्टिकल लाइन में क्या दिया हुआ है, zero two four six eight, means दो दो बॉक्स यहाँ पे जीरो और यहाँ पे टू है। मीन्स जो एक बॉक्स है वो कितने का है, वन यूनिट का है।
तो यहाँ पे 40 से 45 तक जिनका वेट है वो कितने पर्सन है, 4। तो यहाँ पे बनाएंगे 40 से 45 तक नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं, 45। तो अब हमने 45 से स्टार्ट किया ना, तो 45 मीन्स 45 से ही साथ में जुड़कर बनेगा। ऐसे ही जैसे आगे दिया हुआ है 50 से 55 तक जिनका वेट है वो नंबर ऑफ पर्सन्स कितने हैं, 13 है। तो यहाँ से 50 से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे हम एक बार बना लेंगे 13 की। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट टाइप है हमारे पास लाइन graph. जो लाइन graph होता है वो हम तब बनाते हैं जब किसी चीज में चेंज कॉन्टिन्यूसली आ रहा हो। जैसे एग्जाम्पल दी हुई है, रेनू फॉल सिक, रेनू बीमार है तो डॉक्टर ने क्या किया, उसका टेम्परेचर टाइम टू टाइम क्या किया, रिकॉर्ड किया। तो जैसे जब टाइम सिक्स ए एम था तो उसका बॉडी का टेम्परेचर कितना था, 37 डिग्री सेल्सियस था। टेन ए एम पे बॉडी टेम्परेचर कितना, 40 डिग्री सेल्सियस। वैसे ही टू पी एम पे कितना हो गया टेम्परेचर, 38, और सिक्स पी एम पे टेम्परेचर कितना है, 35। तो अब हम, हम क्या करेंगे, जो टाइम है उसको हम हॉरिजॉन्टल पे ले लेंगे और जो टेम्परेचर है सेल्सियस में दिया हुआ है उसको हम वर्टिकल में ले लेंगे। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे 6 10 2 6, मीन्स यहाँ पे जो, अ, कितने टाइम के बाद रिकॉर्ड किया, फोर फोर आवर्स के बाद रिकॉर्ड किया। तो यहाँ पे क्या है हमारे पास, 0, और यहाँ पे 0, यहाँ पे ले लिया 30, 32, 34, 36। तो 0 के बाद हमने सीधा जंप किया 30 पे, तो यहाँ पे हम क्या लगा देंगे, किंक लगा देंगे। तो यहाँ पे हम डिफरेंस ले रहे हैं 2 2 का, मीन्स जो एक बॉक्स है उसकी वैल्यू कितनी है, 1 यूनिट है। अब सिक्स ए एम पे टेम्परेचर कितना दिया हुआ था, 37, तो 37 कहाँ पे आ जाएगा, 36 और 38 के बीच में। तो यहाँ पे हम क्या लगा लेंगे, डॉट लगा लेंगे। ऐसे ही टेन ए एम पे कितना दिया हुआ था टेम्परेचर, 40, तो यहाँ पे 40 पे डॉट लगा लेंगे। वैसे ही टू पी एम पे दिया हुआ था 38 और सिक्स पी एम पे टेम्परेचर कितना है हमारे पास, 35। तो अब हम इसका लाइन graph बनाएंगे, इन पॉइंट्स को क्या कर देंगे, ज्वाइन कर देंगे। तो ये बन गया हमारे पास लाइन graph, मीन्स हम कॉन्टिन्यूसली हो गया ये, यहाँ से हम यहाँ तक जाएंगे। तो ये थी हमारे पास ग्राफ्स की टाइप। आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सरसाइज 15.1 स्टार्ट करेंगे। Thanks for watching.